आइए देखते हैं हाल ही में आई मूवी Twelfth Fail के कुछ अननोन और interesting facts. इस फ़िल्म के लास्ट सीन के दौरान दिखाई गई यूपीएससी की बिल्डिंग असल में असली बिल्डिंग नहीं है। जब इस फ़िल्म के मेकर्स को असली बिल्डिंग के अधिकारियों से शूटिंग करने की परमिशन नहीं मिली तो उन्होंने उस बिल्डिंग जैसी सेम बिल्डिंग बनाई। इस बिल्डिंग को इतना शानदार और रियल वाली से हूबहू मिलता जुलता बनाया गया था, जिसे देखने के बाद रियल बिल्डिंग में काम कर रहे लोग भी असली और नकली का अंतर नहीं पहचान पाए। जहाँ सभी एक्टर्स फ़िल्म में दिखाई गई अपनी लुक के लिए मेकअप का सहारा लेते हैं, वहीं इस फ़िल्म में विक्रांत ने अपने गाँव से होने की लुक के लिए किसी मेकअप का सहारा नहीं लिया, बल्कि उन्होंने असल में कई दिन एक गाँव में बिताए और अपनी स्किन को धूप में बैठकर काला किया। ज़्यादा समय धूप में बैठने की वजह से उनके शरीर पर बर्न मार्क्स तक आ गए थे, जिससे उनकी लुक और भी ज़्यादा निखर कर आई। अपने इसी लुक से शर्मिंदा विक्रांत को शूटिंग करते वक्त थोड़ा सा अजीब भी लग रहा था, पर इससे उनके द्वारा दिए गए सीन्स पर चार चाँद लग गए और वो सीन्स और भी ज़्यादा असली लगने लगे। जहाँ इस फ़िल्म को राजकुमार हिरानी करने वाले थे, वहीं जब विधु विनोद चोपड़ा ने इस फ़िल्म की कहानी कुछ नए राइटर्स के साथ लिखी तो उन्हें इस कहानी के कैरेक्टर्स से प्यार हो गया, जिसके चलते उन्होंने इस फ़िल्म को खुद डायरेक्ट करने का फैसला किया और उनका ये फैसला और भी मज़बूत तब हुआ जब उन्होंने विक्रांत मैसी को स्क्रीन टेस्ट पर देखा, जहाँ इस फ़िल्म में दिखाए गए चंबल गाँव के लिए मुंबई के आसपास किसी भी गाँव का इस्तेमाल किया जा सकता था। वहीं इस फ़िल्म को और रियल दिखाने के लिए मेकर्स ने इसे चंबल के ही पास किसी गाँव में शूट करने का फैसला किया। इस फैसले के चलते उन्हें रोज तीन घंटे का सफ़र तय करना पड़ता था। इस फ़िल्म में दिखाई गई आटा चक्की के लिए मेकर्स ने आगरा, ग्वालियर, दिल्ली और मुंबई जैसे शहरों में कम से कम डेढ़ सौ आटा चक्कियों को देखा और आखिर में उन्हें इस चक्की का सेट बनाकर ही शूट करना पड़ा। फ़िल्म में दिखाए गए मनोज के दोस्त पांडे को मूवी के दौरान कई बार अपने पिता से फ़ोन पर बात करते हुए दिखाया गया है। पर क्या आपको पता है कि उनके पिता की आवाज़ इस फ़िल्म के डायरेक्टर विधु विनोद चोपड़ा ने दी है? इस फ़िल्म के एक सीन के दौरान जब श्रद्धा को ट्रस्ट एंड डेयर खेलते समय गाना गाते हुए देखा जाता है, वो गाना असल में श्रद्धा ने उसी समय गाया था और उनके द्वारा गाया गया ये गाना मेकर्स को इतना परफेक्ट लग रहा था जैसे किसी प्रोफेशनल सिंगर ने ही गाया हो। इसलिए इस गाने के रियल होते हुए भी उन्हें इस गाने की आवाज़ को थोड़ा बदलना पड़ा ताकि वो ओरिजिनल ही लगे। इतना ही नहीं, इस सीन के दौरान अगर ध्यान से देखा जाए तो असल ज़िंदगी के मनोज और श्रद्धा भी आपको पीछे बैठे हुए दिख जाएँगे। इस फ़िल्म की शूटिंग और इस कहानी के पीछे छुपे हुए जज्बात और अच्छे से दिखाने के लिए मेकर्स ने इस फ़िल्म को दिल्ली के असली मुखर्जी नगर इलाके में ही शूट किया है। इतना ही नहीं, इस फ़िल्म में दिखाए गए ज़्यादातर बच्चे असल में यूपीएससी के स्टूडेंट्स हैं। इस फ़िल्म में दिखाया गया रेस्टोरेंट और बस स्टैंड असल में आगरा का एक खंडर रेलवे स्टेशन था, पर अपनी जादू की छड़ी घुमाकर फ़िल्म के निर्देशकों ने इसका हुलिया ही बदल कर रख दिया। जहाँ इस फ़िल्म में दिखाए गए सभी किरदारों के लिए कई एक्टर्स के साथ स्क्रीन टेस्ट किया गया था, वहीं इस फ़िल्म के लीड रोल मनोज के लिए सिर्फ़ विक्रांत मैसी का ही स्क्रीन टेस्ट हुआ था, जिसे उन्होंने एक ही बार में पास कर लिया।